Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा Crispy Onion Rings. जी हाँ, ये बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत क्रिस्पी होते हैं, बनाना इन्हें बहुत आसान है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, मैंने अनियन के रिंग्स निकाल लिए हैं, प्याज के रिंग्स निकाल लिए हैं। बस हमें करना कुछ नहीं है, इसे गोल गोल राउंड राउंड कट करना है और उसमें से इस तरह से रिंग्स निकाल लेने हैं। सिंपल है, और जितना मैं साइज़ आपको दिखा रही हूँ ना, इतना साइज़ तो चाहिए ही चाहिए। तो चलिए, मैंने सभी रिंग्स निकाल लिए हैं। बहुत ही ईजी है रिंग्स निकालना। और अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे स्टार्ट करते हैं बनाना। तो बनाना कैसे है, चलिए फिर देख लेते हैं। तो सबसे पहले लेंगे एक बोल और उसमें डालेंगे ये सभी रिंग्स, क्योंकि हमें इसे करना है थोड़ा सा कोट। तो कोट किसके साथ करना है, मैदे के साथ। तो डाल देते हैं इसमें मैदा, दो चम्मच के करीब डाल देंगे। तो चलिए इन्हें हल्का सा शेक कर लेते हैं इस तरह से, ताकि सभी रिंग्स के ऊपर मैदा अच्छी तरह से कोट हो जाए, क्योंकि हमें करना है इसे एक बैटर में डिप। बैटर भी बताएंगे कि किस तरह का बनना चाहिए। तो देखिए सभी रिंग्स हो गए हैं ना कोट। बस अब हम क्या करेंगे, एक बोल में लेंगे कॉर्नफ्लावर। तो ये मैंने हाफ कप के करीब लिया है कॉर्नफ्लोर। इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब रेड चिली पाउडर, यानी कि लाल मिर्च का पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें नमक, या आधा चम्मच भी कह सकते हैं। आधा चम्मच ही मैं डाल रही हूँ इसमें ब्लैक पेपर पाउडर, यानी कि काली मिर्च का पाउडर। अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो गई हैं। अब हम डालेंगे इसमें पानी और बनाएंगे इसका बढ़िया सा बैटर। तो पानी आप थोड़ा-थोड़ा ही इसमें ऐड कीजिए और अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए। इसमें लम्स वगैरह बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। एक, एक स्मूथ बैटर बनकर तैयार होना चाहिए। तो लीजिए बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। ये देखिए इस कंसिस्टेंसी का हमें चाहिए बैटर, देख रहे हैं ना। तो चलिए बैटर भी बन गया और प्याज को भी हमने कोट कर दिया है। अब आगे क्या करना है, आगे हमें चाहिए ब्रेड क्रम्स। तो मैं ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल नहीं कर रही फ्रेंड्स, मैं इस, इस्तेमाल कर रही हूँ जो हमारे हम चाय के साथ रस्क खाते हैं ना, उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने कौन से इस्तेमाल किए हैं। ये देखिए इस तरह के सिंपल, और ये अच्छी तरह से मिक्सी जार में ग्राइंड हो जाते हैं, पता भी नहीं लगता ना हमें रोस्ट करने की ज़रूरत है ना कुछ। थोड़े से डार्क बनते हैं हमारे ये रिंग्स, Onion Rings, लेकिन बनते बहुत बढ़िया है, बहुत ही kurkure बनते हैं। तो मैं तो जब बनाती हूँ ना कोई भी चीज़, तो उसमें ब्रेड क्रम्स की जगह इन्हीं क्रम्स का यूज़ यूज़ करती हूँ, रस्क क्रम्स का यूज़ करती हूँ। तो आप भी इस तरह से बनाइएगा। तो देखिए मैंने बैटर में एक प्याज का रिंग डिप कर दिया है और बाकी भी डिप कर देते हैं और सीधा डायरेक्ट इसे डालेंगे बॉक्स में, यानी कि डिब्बे में डालेंगे। मैंने डिब्बे में इसलिए डाल दिया है ये सारा ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स ही बार बार मुंह से निकल रहा है, लेकिन है ये रस्क क्रम्स है। तो चलिए ब्रेड क्रम्स ही कह देते हैं इसे। तो अब इस तरह से रिंग्स को अच्छी तरह से हमें कॉर्नफ्लोर के बैटर में डिप करना है और उसे रख देना है इस ब्रेड क्रम्स में। तो आपको ये तो पता चल ही गया है कि हम रस्क का भी बहुत ही अच्छा क्रम्स बना सकते हैं, ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो चलिए अब इसे बंद कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से शेक करेंगे इस तरह से, ताकि सारे ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर लग जाएं। देख लेते हैं एक बार। तो अभी पूरे नहीं लगे हैं, एक बार फिर शेक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसा है कि इसे एक बार फिर हम डिप करेंगे बैटर में, क्योंकि ये दूसरी बार इसे जब हम कोट करेंगे ना, तभी इसके ऊपर अच्छे तरह से ये ब्रेड क्रम्स लगकर तैयार होंगे। तो एक बार चेक कर लेते हैं ना, फिर बाकी को भी बाद में इसी तरह से करेंगे। पहले एक अच्छी तरह से चेक कर लेते हैं कि उसके ऊपर कोटिंग किस तरह की आती है। तो देखिए बाकियों के ऊपर तो अच्छी तरह से नहीं आई है, आप देख रहे हैं ना। तो हमें डबल करके ही इसे अच्छी तरह से कोट करना है ब्रेड क्रम्स में। तो ये देखिए, ये मैंने दूसरी बार जो किया है कितना अच्छा आ गया। इसे डालते हैं डायरेक्ट ऑयल में, क्योंकि ऑयल मैंने मीडियम फ्लेम पर रख दिया है। तो बाकियों को भी मैं इसी तरह से डिप करके दूसरी बार फ्राई कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, लेकिन बहुत जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी होती है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं तो इस तरह से बनाती ही रहती हूँ, पर मैं देखिए मैंने आपको एक सिंपल सा वे बता दिया है, इजी सा वे बता दिया है। अगर आपके पास ब्रेड नहीं है ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए या कुछ भी नहीं है, तो आप रस्क से आराम से ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ऑयल में डाल दिया है फ्राई होने के लिए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर मैं इसे फ्राई कर रही हूँ फ्रेंड्स। आप मीडियम या हाई फ्लेम मत रखिएगा, क्योंकि ये बहुत जल्दी से कलर ऊपर से आ जाएगा, लेकिन अंदर से फ्राई नहीं होगा अच्छी तरह से, क्योंकि हमें बनाना है इसे क्रिस्पी कुरकुरा। तो इसे आराम से लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने दीजिए। तो तब तक मैं दूसरे भी तैयार कर लेती हूँ।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं ना तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो फटाफट से मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, हम जो वेज कटलेट्स बनाते हैं ना उसमें भी मैं इन्हीं ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल करती हूँ और यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिए मेरे कहने पर एक बार। तो चलिए, ये तो हो गए फ्राई। तो दूसरा बैच भी फटाफट से इसमें डालते हैं और उन्हें भी फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, डबल कोटिंग से बहुत अच्छी तरह से ये हमारे Onion Rings बन रहे हैं। तो इसी तरह से आप बनाइएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से मैं सारे रिंग्स बनाकर तैयार कर लूँगी और फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे बने हैं हमारे रिंग्स। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से कोटिंग हुई है हमारे ब्रेड क्रम्स की इसके ऊपर। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे Onion Rings यानी कि pyaaz ke rings बनकर हो गए तैयार। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही कुरकुरे और थोड़े से डार्क हैं क्योंकि हमने इसमें रस्क का इस्तेमाल किया है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।